नमस्कार साथियों सित कालिन सत्र है और माहोल भी शीती रहेगा दोहजार चोविस का ये अंतिम कालखन चल रहा है कि देश पुरे उमंग और उत्सा के साथ कि दोहजार पचीश के स्वागत की तैयारी में भी लगा हुआ है कि साथियों सहुंसत का ये सत्र अनेक प्रकार से विशेश है और सबसे बड़ी बात है हमारे सम्विधान के पच्चतर साल की यात्रा पच्चतरवे साल में उसका प्रवेश ये अपने आप में लोक्तंत्र के लिए एक बहुत ही उज्वल आउसर है और कल सम्विधान सदन में सब मिलकर के इस सम्विधान के पच्चतरवे वर्ष की उसके उत्सव की मिलकर के शुरुआत करेंगे सम्विधान निर्माताओं ने सम्विधान निर्मान करते समय एक एक बिंदू पर बहुत विस्तार से बहस किये और तब जाकर के ऐसा उत्तम दस्तावेज हमें प्राप्त हुआ है और उसके एक महत्वपुनी काई है हमारी साउसद हमारे साउसद भी और हमारी साउसद भी पार्लामेंट में स्वस्थ चर्चा हो ज्यादा से ज्यादा लोग चर्चा में अपना योगदान दें दुर्भाग्य से कुछ लोगों ने अपने राजनितिक स्वार्त के लिए जिनको जनता ने अस्विकार किया है देश संसत को भी मुठी भर लोगों के हुड़दंग बाजी से कंट्रोल करने का लगातार प्रयास कर रहे हैं उनका अपना मकसद तो संसत की गतिविती को रोकने से ज्यादा सफल नहीं होता है अब देश की जनता उनके सारे ग्यावारों को काउट करती है और जब समय आता है तो सजा भी देती है लेकिन सबसे ज्यादा पीड़ा की बात यह है कि जो नए संसत होते है नए विचार नए उर्जा लेकर क्या आते हैं और यह किसी एक दल में नहीं सभी दल में आते हैं उनके अधिकारों को कुछ लोग दबोत देते हैं कि सदन में बोलने का उनको अवसर तक नहीं मिलता है लोकतांत्रित परंपरा में हर पीडी का काम है आने वाली पीडियों को तयार करें लेकिन 80-90 बार जनता ने जिनको लगातार नकार दिया है वे न संसद में चर्चा होने देते हैं न लोकतंत्र की भावना का सम्मान करते हैं नहीं वो लोगों की आकांग शाहों का कोई महत्व समझते हैं उनका उतके प्रतिक वो दाहित्व हैं वो कोई समझ पाते हैं और उसका परणाम है वो जनता की उमीदों पर कभी भी खरें नहीं उतरते हैं और परिणाम स्वरूप जनता को बार बार उनको रिजेक्ट करना पड़ रहा है। कुछ स्थानों पर अपनी भावना अपनी विचार अपने अपेख्षाएं प्रगण करने का उपसर मिला है। उसमें भी दोहजार चोबिस के लोकसभा के चुनाव के नतीजों को और अधिक ताकत दी गई है राज्यों के द्वारा। और अधिक बलप्रदान किया गया है। और अधिक समर्तन का व्याब बढ़ा है। और लोक तंत्र की शर्त है कि हम जनता जनार दन की भावनाओं का आदर करें। और उनकी आशा अपेशाओं पर खरा उतरने के लिए दिन राप महनत करें। मैं बार बार खास करके विपक्ष के साथियों से आगरे करता रहा हूं। और कुछ विपक्ष बहुत जिम्मेदारी से वहवार करते भी हैं। उनकी भी इच्छा रहती हैं कि सदन में सुचार रुप्षे काम हो। लेकिन लगातार जिनको जनता ने नकार दिया है। वे अपने साथियों की बात को भी दबोत देवेते थे। उनकी भावनाओं का भी अनाधर करते हैं। लोगतंत्र की भावनाओं का अनाधर करते हैं। मैं आशा करता हूं कि हमारे नए साथियों को आउसर मिले। सभी दल में नए साथि हैं। उनके पास नए विचार है भारत को आगे ले जाने के लिए नहीं नहीं कलपनाएं है और आज विश्व भारत की तरफ बहुत आशा भरी नजर से देख रहा है तब हम सौसत का समय का उप्योग वैश्विक स्तर पर भी भारत के आज जो सम्मान बढ़ा है भारत का प्रती जो आकर्षन बढ़ा है उसको बल प्रदान करने वाला हमारा व्यवार रहना चाहिए विश्व के अंदर भारत को ऐसे अवसर बहुत कम मिलते हैं जो आज मिला है और भारत की संसत से वो संदेश भी जाना चाहिए कि भारत के मद्दातां उनका लोगतंत्र के प्रती समरपन उनका संविधान के प्रती समरपन उनका संसदिय कार्य पद्ददी पर विश्वास संसद में बैठे विए हम सब को जनता जनारदन की इन भावनाओं पर खड़ा उतरना ही पड़ेगा और समय की मांग है हम अब तक जितना समय गवा चुके हैं उसका थोड़ा पस्चातात करें और उसका परिमार दिन करने का उपाई यही है कि हम बहती तंदुरस्त तरीके से हर विशे के अनेक पहलू को संसद भवन में हम उजागर करें आने वाली पीडिया भी पड़ेगी उसको उसमें से प्रेणा लेगी मैं आशा करता हूं कि यह सत्र बहुत ही प्रणामकारी हो समिधान के 55 वर्ष की शान को बढ़ाने वाला हो भारत की वैश्विक गरिमा को बल देने वाला हो नए सांसदों को अवसर देने वाला हो नए विचारों का स्वाधत करने वाला हो इसी भावना के साथ मैं फिर एक बार सभी मान्य सांसदों को उमंग और उत्सां के साथ इस सत्र को आगे बढ़ाने के लिए निमंतित करता हूं स्वागत करता हूं आप सब साथ को का भी बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल ले गिला तेब आमों चैनल को लाइक शेर और सब्सक्रेब करेब कुछ जो मैं भी बोलों तो नहीं